आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि आपके जो Samsung phone है उसकी keyboard की color आप कैसे change कर सकते हैं ओ भी पिल्कुल free कोई भी app आपको इसके लिए install करना नहीं पड़ेगा जी हाँ कोई भी app install करना नहीं पड़ेगा अगर एक वीडियो पसंद आए तो एक like जरूर कर दिजिएगा so let's go तो यहाँ पर आप देखिए जो Samsung phone के setting वाला option है एक setting वाला option पर जाना पड़ेगा आपको keyboard की color change करने के लिए तो हम setting वाले option पर click कर रहे हैं क्लिक करने के बाद आप देखिए scroll down करके थोड़ी सी नीचे आई और आप देखिए कि एक accessibility नाम का option है accessibility नाम की option पर जरा click कर दीजिए click करने के बाद आप देखिए कि यहाँ पर एक option आ रहे है visible enchantments की नाम यह जब visibility enchantments के option है यहाँ पर हम click कर देते हैं click करने के बाद आप देखो एक और भी option आ रहे है high contrast keyboard high contrast keyboard की नाम पर एक option आ रहे है उसको हम on कर देते हैं on करने के बाद इस पर high contrast keyboard पर फिर से एक बाद click करते है color choose करने के लिए यहाँ पाद देखिए blue color है blue and white black and white है white and black है yellow and black है तो इस में से आपको जो भी color पसंद आए आप उसको select कर सकते है तो मैं यह वाला color select करता हूँ यह बाले मुझे थोड़ा पसंद आए तो मैं इसको select कर लेता हूँ देखिए यहाँ पर मैंने select कर लिया तो मैं आपको प्रूब दिखाता हूँ किसी को भी मैं message send करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि एक जो keyboard की color था यह change हुआ की नहीं तो मैं back पर प्रेस करता हूँ और यहाँ पर message पर आता हूँ यहाँ पर मैं किसी को भी कुछ लिखता हूँ जैसे कि मैं यह पर लिखता हूँ हाई देखिए मेरा keyboard की color जो है यह change हो गई है तो ऐसे करके आप आपकी keyboard की color को change कर सकते हैं बीना कोई app को install करके ही झाल